Hello everyone, आप सभी का स्वागत है the civil point के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। तो जैसा कि आपको पता है, आकाश बैच में आज आपकी क्लासेस हो रही है यूट्यूब पे, और जिसमें मैं आपको Reasoning पढ़ा रहा हूँ। और Reasoning में अभी जो टॉपिक चल रहा है वो नंबर सीरीज़ का टॉपिक नहीं चल रहा है, वो ऑर्डर रैंकिंग का टॉपिक चल रहा है। ऐसे ही आपकी क्लासेस चल रही है आकाश बैच में, ठीक है। तो आज जो पहली बार क्लासेस में आए हुए हैं, सबसे पहले उनको क्या करना है, वीडियो को लाइक करके फटाफट वीडियो को शेयर कर देना है। और जो भी लोग पहली बार चैनल पर आए हुए हैं तो चैनल पे आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। ये जो आपकी Reasoning की क्लासेस होती है वो कहाँ होती है, आकाश बैच में होती है, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके सामने में है। थोड़ा सा मैं आपको अपने आप को हाइड करके आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। जो आकाश बैच की बात कर रहे हैं वो mp sub engineer 2024 को टारगेटेड बैच है, जिसका एग्जाम डेट नवंबर 2024 को है। और ये इसके लिए क्या है, डेडिकेटेड पेज है। और स्पेशल होली ऑफर में आपको 20% का क्या मिल रहा है, ऑफ मिल रहा है। और इस ऑफर को आप कैसे अवेल कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि एप्लीकेशन को प्ले स्टोर में जाकर application the civil point application को डाउनलोड कर लेना है। और इसके रिगार्डिंग जो भी ऑफर चाहिए उसके क्या करना है आपको, तो आपको इन नंबर्स पे कॉल या व्हाट्सअप करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अब इस बैच में आपको क्या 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 चीज़ें मिलेगी, तो कंप्लीट कोर्स और डेडिकेट कोर्स है। इसमें आपको लाइव क्लासेस और साथ में रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेगी। 5000 प्लस एमसीक्यू विद सॉल्यूशन मिलेंगे और test series as per exam pattern आपको मिलेगी, जिसमें आपके सेक्शन वाइज टॉपिक वाइज सारी टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी। और साथ में आपको क्या प्रोवाइड किया जाएगा, इसमें नोट्स और पीडीएफ प्रोवाइड करा जाएगा। तो बहुत सारा कंटेंट आपको पढ़ाया जा रहा है और मतलब जो भी कंटेंट दिया जाएगा एग्जाम से रिलेवेंट होगा, ऐसा कुछ नहीं कि मतलब एक्स्ट्रा कंटेंट दिया जाएगा, है ना। एग्जाम से रिलेटेड आपको सारा कंटेंट दिया जाएगा, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। इस इस ऑफर को आप क्या करना है, सभी लोग को जिनको भी अवेल करना है, नीचे दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करके कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलिए। अब अब हमारा जो टॉपिक चल रहा था ऑर्डर रैंकिंग का, ये पार्ट टू है, ठीक है। पार्ट टू में हमने जो कल डिस्कस किया था उसका एक मैं थोड़ा सा छोटा सा रिकैप ले लेता हूँ, जिससे कि आगे के क्वेश्चंस में आपको दिक्कत ना हो, जो भी पहली बार क्लास में आए उसे भी दिक्कत ना हो, ठीक है। ठीक, और पहली बार जो क्लास में आया हुआ सबसे पहले क्या करना है आपको, पुराना क्लासेस जाके देख लेना है, ठीक। उसके बाद इस क्लासेस को देखना है ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, ठीक है। चलिए <clears throat> देख लेते हैं भाई। तो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो गई है, अब क्लास में आगे बढ़ते हैं हम लोग। सभी लोग को पेन और पेपर लेकर बैठ जाना है और जो भी क्वेश्चन आएंगे आपके सामने में उस क्वेश्चन को खुद सॉल्व करना है, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखना है आप सभी को, ठीक है। चलिए देखिए, तो सबसे पहले हमने जो कल टॉपिक डिस्कस किया था उसमें टाइप बताए थे पोजीशन पोजीशन बेस्ड और अरेंजमेंट बेस्ड क्वेश्चन बताए थे। तो अभी जो हम क्वेश्चंस कर रहे थे पहले, सबसे पहले पोजीशन बेस्ड, जिसमें मैंने पहला जो रूल बताया था, जिसमें मैंने बताया था कि अगर आपको टोटल निकालना है तो टोटल कैसे निकालेंगे, एक ही पर्सन की आपकी लेफ्ट से पोजीशन पता होना चाहिए, है ना। कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको इन्फॉर्मेशन सारी अच्छे से क्लियर हो जाए। आपको लेफ्ट से पोजीशन पता होना चाहिए, राइट से पोजीशन पता होना चाहिए और उसमें से आप माइनस करोगे वन। अब माइनस वन क्यों करते हैं, क्योंकि एक पर्सन दो बार काउंट होता है इसीलिए, ठीक है। और मान लो आपको <clears throat> सेकंड रूल क्या था कि अगर आपको राइट से पोजीशन निकालना है तो आप क्या करेंगे, लेफ्ट से पोजीशन लिख, लिख देंगे, टोटल लिख देंगे और माइनस वन कर देंगे, है ना। इसको सॉल्व करेंगे तो किससे पोजीशन आ जाएगी, कि राइट से पोजीशन आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद थर्ड रूल इसी पर बेस्ड था। थर्ड रूल क्या था कि भाई अगर आपको टोटल गिवन है, राइट से पोजीशन गिवन है और लेफ्ट से पोजीशन निकालना है तो वही रूल हो जाएगा, total is equal to left plus right minus one. तो यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ टोटल पुट कर दिया, राइट से पोजीशन पुट कर दिया, लेफ्ट से पोजीशन आपकी आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद इन बिटवीन वाला कॉन्सेप्ट था। इन बिटवीन वाला कॉन्सेप्ट क्या था कि अगर आपको टोटल नंबर ऑफ पर्सन निकालना है कि एक पर्सन ए है उसकी लेफ्ट से पोजीशन है फिफ्टीन, एक पर्सन बी है उसकी राइट से पोजीशन है ट्वेंटी सेवन, और उनके बीच में कितने नंबर ऑफ पर्सन है, छः नंबर ऑफ पर्सन है, तो हम टोटल नंबर ऑफ पर्सन कैसे फाइंड करेंगे। तो total of number of person कैसे फाइंड करेंगे, तो उसका वे क्या है, तो टोटल हो गया, तो लेफ्ट से पोजीशन हो गई और राइट से पोजीशन हो गई और बिटवीन ये हो गया, ठीक है। चलिए तो ये तीनों को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, टोटल नंबर ऑफ पर्सन आ जाएगा, क्या आ जाएगा, टोटल नंबर ऑफ पर्सन, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ वाला पॉइंट मैंने क्या बताया था कि आपको total number of person given है, लेफ्ट से पोजीशन गिवन है, राइट से पोजीशन गिवन है और आपसे पूछेगा कि इसमें कितने नंबर ऑफ पर्सन हो गए, तो वही सेम कंडीशन इस फॉर्मूले में आपको क्या करना है, पुट कर देना है। तो आपका क्या आ जाएगा, बिटवीन, बिटवीन का आंसर आ जाएगा। बिटवीन कितना आ गया था, नाइन आ गया था, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन थी आपके लिए इंपॉर्टेंट, ये सारी हमने डिस्कस कर ली है। और फिर भी अगर किसी को डाउट होता है तो वो क्या करेंगे, कल का सेशन अच्छे से देख लेंगे, इसमें मैंने बहुत सारा कॉन्सेप्ट बेसिक सब कुछ डिस्कस किया है और क्वेश्चन भी हमने प्रैक्टिस करी है। आज तो हम करेंगे क्वेश्चन प्रैक्टिस इस पर बेस। जो भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं या जो भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, सारे क्वेश्चन मैंने इसको रखे हुए हैं एक अरेंजमेंट में। जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे क्वेश्चन का लेवल और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आते जाएंगे, ठीक है। क्लियर है ना सभी को? और सभी लोग जल्दी से फटाफट लाइक करके शेयर कर दीजिए भाई। लाइक और शेयर करने के लिए आपको बोलने की नीड नहीं पड़नी चाहिए, है ना। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने में, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
चलिए क्वेश्चन का आंसर कीजिए आप कमेंट बॉक्स में, जब तक मैं क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर देता हूँ इस क्वेश्चन को कैसे करना है भाई, ध्यान से देखना है ना। Rohit is seventeenth from the left end and of a row of twenty nine from the Karan is seventeen from the right. चलिए देख लेते हैं कि रोहित जो है लेफ्ट से कौन से नंबर पे है, वो सेवनटीन्थ नंबर पे है, ठीक है, और रो ट्वेंटी नाइन बॉयज़, और जो टोटल बॉयज़ है वो कितने हैं, ट्वेंटी नाइन बॉयज़ है, ठीक है। And Karan is seventeen from the right, और करण जो है सेवनटीन्थ है, कहाँ से है, तो वो राइट से है। ये करण का हो गया और ये रोहित का हो गया, है ना। आगे देखते हैं, from the same row how many boys are there between in then row. तो उन रो के बीच में कितने नंबर ऑफ बॉयज़ होंगे ये पूछ रहा है आपसे। क्या पूछ रहा है, उनके बीच में कितने नंबर ऑफ, ठीक है। तो देखो, तो नंबर ऑफ बॉयज़ के लिए आपको क्या पता होना चाहिए भाई, किसी भी पर्सन की, एक ही पर्सन की दोनों साइड से पोजीशन पता होना चाहिए, लेफ्ट से भी पता होना चाहिए और राइट से भी पता होना चाहिए। अगर हम कंपेयर करेंगे तो लेफ्ट लेफ्ट वालों को कंपेयर करेंगे या फिर राइट राइट वालों को कंपेयर करेंगे। अब ये वाली जो पोजीशन है रोहित की, रोहित की पोजीशन कहाँ से है, ये लेफ्ट से है, और ये करण की पोजीशन है, ये कहाँ से है, राइट से है, कहाँ से है, राइट से, ठीक है। तो हम इसको भी लेफ्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं या फिर इसको भी राइट में कन्वर्ट कर लेते हैं। अब टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ पर्सन ट्वेंटी नाइन है, तो हम इसकी किसी एक लेफ्ट से पोजीशन गिवन है तो राइट से पोजीशन निकाल लेते हैं। तो टोटल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, left plus right minus one, ये तो आपको पता ही होगा। टोटल है ट्वेंटी नाइन, लेफ्ट से पोजीशन है कितनी सेवनटीन, माइनस वन प्लस कितना हो जाएगा राइट, तो राइट से जो पोजीशन हो जाएगी कितनी, ये हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन इसमें से माइनस कर देंगे कितना आ जाएगा थर्टीन, कितना आ जाएगा थर्टीन। अब मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाए, है ना। तो इसकी लेफ्ट से पोजीशन तो सेवनटीन है, बट राइट से पोजीशन कितनी है थर्टीन, और राइट से पोजीशन कितनी है सेवनटीन, है ना, थर्टीन और सेवनटीन, ठीक है। तो उनके बीच में कौन सा, तो राइट से पोजीशन, तो राइट से पोजीशन थर्टीन और राइट से पोजीशन कितनी हो गई सेवनटीन हो गई, उल्टा लिख दिया, ये हो गया थर्टीन और ये सेवनटीन, इनके बीच में कितने नंबर होंगे, ये फोर्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, सिक्सटीन। कितने नंबर ऑफ पर्सन होंगे, तो तीन नंबर ऑफ पर्सन होंगे। कितने नंबर ऑफ पर्सन होंगे, तीन। यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर तीन, तीन पर्सन होंगे। तो कितने नंबर ऑफ पर्सन होंगे, तीन नंबर ऑफ पर्सन होंगे। तो आई होप सभी को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। अगर फिर भी किसी को डाउट रहता है तो एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए और कल के कॉन्सेप्ट अच्छे से रिवाइज कर लेना आप सभी को, ठीक है। चले आगे हम लोग, चलिए जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर चलते हैं हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने में, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखना है। चलिए जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। चलिए देख लीजिए। In a row children A is thirteen from the left, A जो है वो थर्टीन है लेफ्ट से, and D is seventeen from the right, और डी जो है वो सेवनटीन्थ है from the right. If in this row A is eleventh, और इस रो में ए जो है एलेवेंथ है फ्रॉम द राइट। अब देखो ये राइट से कितना है, सेवनटीन है, तो राइट से एलेवेंथ मतलब इधर ही कहीं होगा ए, इधर ही होगा ए, कहाँ हो जाएगा एलेवेंथ नंबर पे राइट से, ठीक है, इस डायरेक्शन में हो गया। अब क्या पूछ रहा है, then what is the position. अब देखो इसकी लेफ्ट से पोजीशन कितनी है थर्टीन, राइट से पोजीशन कितनी एलेवन है, कितनी है एलेवन, ठीक। तो टोटल नंबर ऑफ पर्सन हम निकाल सकते हैं, क्योंकि ये देखो ये राइट से पोजीशन हो गया, इसके लेफ्ट से पोजीशन निकालना है। टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितना हो जाएगा, thirteen plus eleven plus one कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री। तो टोटल हो गया twenty three, twenty three is equal to seventeen plus left से पोजीशन माइनस वन, यही हो गया, ठीक है। हो जाएगा सिक्सटीन और सिक्सटीन कर देंगे इसमें से माइनस, तो कितना आ जाएगा सेवन। तो उसकी जो अगर राइट से पोजीशन सेवनटीन है तो उसकी जो लेफ्ट से पोजीशन कितनी हो जाएगी सेवन हो जाएगी, कितनी हो जाएगी सेवन। चलिए बताइए क्लियर हो गया सभी को। लेफ्ट से पोजीशन क्या हो जाएगी इसकी सेवन हो जाएगी, कितनी हो जाएगी सेवन। क्या क्लियर हो गया है सभी को? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए हम आगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए अब आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आई होप सभी को ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, जल्दी से वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है क्या?
चलिए जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा फटाफट। In a row of 40 student R is fifth from the right. 40 total student जो है, नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, 40 है। क्या बोल रहा है, R is fifth from the right end and 10 student between the R and D. What's D's position from the left? तो टोटल जो स्टूडेंट है, टोटल स्टूडेंट कितने हैं, 40 है। अब जो आर की पोजीशन है राइट से, राइट से कौन सी पोजीशन है, फिफ्थ पोजीशन है आर की। ये हो गया आर, और आर की राइट से पोजीशन कितनी है, फिफ्थ पोजीशन है, कितनी है, फिफ्थ। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। There are ten student between R and D. तो आर और डी के बीच में कितने स्टूडेंट हैं, टेन स्टूडेंट हैं। तो अगर देखो दस स्टूडेंट बीच में रखना है तो यहाँ तो दस स्टूडेंट आ नहीं सकते राइट में, ठीक है, दस स्टूडेंट यहीं आएंगे, तो मतलब दस स्टूडेंट के बाद में ही किसकी पोजीशन आएगी, डी की पोजीशन आएगी, किसकी आएगी, डी की पोजीशन। ठीक है, तो डी की दस पोजीशन बाद कितना हो जाएगा, फिफ्टीन पोजीशन पे हो जाएगा। कौन से पोजीशन पे हो जाएगा, फिफ्टीन, कहाँ से, राइट से, डी फिफ्टीन पोजीशन पे। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। पूछ क्या रहा है, तो डी की बाईं छोर से स्थिति। तो डी की हमने कहाँ से लेफ्ट राइट से पोजीशन निकाल ली, टोटल हमें पता है, लेफ्ट से पोजीशन हम निकाल लेंगे। ठीक है, तो टोटल कितना हो जाएगा, वैसे तो उसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ती क्योंकि हमें पता है कि हमने एक टोटल फार्मूला किया था, एक फार्मूला क्या किया था जिसमें इन बिटवीन आपको दिया होता। तो टोटल किसके बराबर होता है, राइट से पोजीशन और लेफ्ट से पोजीशन, दो पर्सन की, अलग अलग पर्सन की, और उनके बीच में इन बिटवीन, इससे भी आंसर आ जाता है। तो इसी से हम इसको आंसर कर लेते हैं ना सीधा डायरेक्ट, इतना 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 माता बच्ची नहीं करते हैं, डायरेक्ट इसी से आंसर फाइंड कर लेते हैं हम लोग। ठीक है, दो इन्फॉर्मेशन तो गिवन है इसमें से, हमें क्या क्या गिवन है, तो हमें गिवन है कि आर की पोजीशन कहाँ से, राइट से, आर की पोजीशन राइट से कितनी है, फिफ्थ है, लेफ्ट से इसका ये वाला निकालना है हमें, ये फाइंड करना है, प्लस इन बिटवीन कितने नंबर स्टूडेंट है, टेन, और टोटल जो है, टोटल कितने है, फोर्टी है, टोटल कितने फोर्टी, ऐसा कर लेंगे तो कितना जाएगा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन यहाँ जाके हो जाएगा माइनस कितना बचेगा ट्वेंटी फाइव। तो लेफ्ट से पोजीशन जो होगी किसकी, लेफ्ट से पोजीशन डी की कितनी होगी, ट्वेंटी फिफ्थ होगी, कितनी होगी, ट्वेंटी फिफ्थ, कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन हो जाएगी।
कितनी हो जाएगी? ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन। क्या सभी को क्लियर है? किसी को कोई डाउट तो नहीं है इस क्वेश्चन में? और अगर ऐसा भी निकालते है ना, ऐसा भी निकालते तो देखो फिफ्थ पोजीशन पे कौन था? आर था, इस इनके बीच में दस, यानी ग्यारहवें नंबर पे दस आगे, दस आगे, यानी कौन से नंबर पे? तो फिफ्टींथ, फिफ्टींथ नंबर पे, फिफ्टींथ नंबर में कौन हो जाता? डी हो जाता। कौन हो जाता? डी। तो total forty is equal to left plus right हो जाएगा फिफ्टीन माइनस वन, सॉरी दस नंबर आगे यानी ग्यारह नंबर ऐड करना पड़ेगा, यानी कितना हो जाएगा ये सिक्सटीन्थ, सिक्सटीन्थ राइट से कौन सा हो जाता? सिक्सटीन्थ। तो टोटल इज इक्वल टू क्या हो जाता? Right plus left minus one. Total हो गया फोर्टी, राइट से पोजीशन कितनी? सिक्सटीन्थ, और लेफ्ट से पोजीशन हमें फाइंड करनी माइनस वन, तो कितना हो जाएगा फिफ्टीन, और इसमें से हम फिफ्टीन माइनस कर लेते हैं, कितना जाता है ट्वेंटी फाइव। तो जो लेफ्ट से पोजीशन आती है वो कितनी हो जाती है? ट्वेंटी फिफ्थ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा ऑप्शन नंबर डी। क्या क्लियर है सभी को? आई होप सभी को ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, किसी को इस क्वेश्चन में डाउट नहीं होगा। चलिए बताइए क्या क्लियर हो गया सभी को क्वेश्चन, है ना? दोनों मेथड से बता दिया, दो मेथड से मैंने सॉल्व करवा दिया, ठीक है। ये पहला मेथड हो गया है और ये कौन सा मेथड हो गया है, ये सेकंड मेथड हो गया, ठीक है ना, ठीक। चलिए अब आगे हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इन अ रो फोर्टी चिल्ड्रन, चलिए पहले आप सॉल्व करके बताइए क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। In a row forty student P thirteen from the left, तो जो टोटल है नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं forty, total number of student कितने हैं फोर्टी है। P is thirteen from the left, तो लेफ्ट से थर्टींथ नंबर पर, थर्टींथ नंबर पर कौन है? पी है, ठीक है। Q is nineteenth from the right end.
क्यू जो है नाइन्थ है कहाँ, राइट से, तो राइट से कहाँ पर हो गया, नाइन्थ पोजीशन पे हो गया। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आप सभी को question. How many children are there between P and R, तो पी आर के बीच में कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट है। अब आर कहाँ, पी और आर के बीच में पूछ रहा है ना, आर की रिलेशन देखो भाई, if R is fourth from the left of Q, Q से कौन से नंबर पे, फोर्थ नंबर पे, तो फोर्थ नंबर क्यू से लेफ्ट, तो ये हो जाएगा नाइन्थ नंबर हो गया, ये टेंथ हो गया, इलेवन हो गया, इलेवन हो गया, ट्वेल्व हो गया, थर्टीन, तो थर्टींथ नंबर पे, थर्टींथ नंबर पे हो गया राइट से, कौन हो गया, आर हो गया। थर्टीन नंबर पे कौन हो गया, आर हो गया राइट से। आगे बस समझ में, चार आगे बोला था तो थर्टीन नंबर हो गया आर का। तो अभी मैंने बताया था इन बिटवीन जब भी पूछता है तो आपको क्या करना है, टोटल इज इक्वल टू एक आ, अलग एक पर्सन पी की लेफ्ट से पोजीशन, आर की राइट से पोजीशन और प्लस बिटवीन आ जाएगा, ये होगा आंसर। ठीक है, कर लेते हैं। Forty is equal to left से पोजीशन पी की कितनी, थर्टीन, राइट से पोजीशन कितनी, थर्टीन, इन बिटवीन, बिटवीन हो गया। ठीक है, ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स और फोर्टी में से अगर हम ट्वेंटी सिक्स को माइनस करें कितना हो जाएगा फोर्टीन। तो बिटवीन इन इन दोनों के बीच में कितने नंबर ऑफ पर्सन होंगे, तो इन दोनों के बीच में फोर्टीन नंबर ऑफ पर्सन होंगे। क्या होंगे, फोर्टीन नंबर ऑफ पर्सन। तो इस वाले को ध्यान रखना है ना, मैंने कल भी डिस्कस किया था और आज भी मैंने इसको इस वाले को डिस्कस किया है, तो आप सभी को इस वाले फॉर्मूले पे ध्यान देना है, है ना। डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं इससे, डायरेक्ट आपको एग्जाम में आंसर करके आना है, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता है वहाँ सोचने और समझने का, कि बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, हर क्वेश्चन आपको टाइमली अच्छे से सॉल्व करना है। और हम अगर टाइम सेव कर सकते हैं तो वो Reasoning ही सब्जेक्ट होता है जिसमें हम टाइम भी सेव कर सकते हैं और सारे से सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट भी कर सकते हैं, वो भी कॉन्फिडेंस के साथ में, है ना। तो ये चीज़ अच्छी होती है Reasoning की बात। चलिए अब आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा फटाफट। In a queue of thirty boys, M is eight from the end. In a queue of thirty boys, total जो नंबर ऑफ बॉयज है वो कितने हैं, thirty. Okay, M is eight from the, M is eight from the end.
मतलब एंड से, इधर से एंड से एम कौन से नंबर पे है, एट्थ नंबर पे है, ठीक है। And J is twelfth from the right, from the front, तो ये फ्रंट हो गया स्टार्टिंग वाला, यहाँ से जे कौन से नंबर पे है, तो ये ट्वेल्थ नंबर पे है, कौन से नंबर पे है, twelfth. If there are six boys between J and Q, तो जे और क्यू के बीच में कितने बॉयज़ है, सिक्स बॉयज़ है, कितने बॉयज़ है, सिक्स बॉयज़ है। अब देखो क्यू का हमें तो पता नहीं है कि क्यू, देखो क्यू यहाँ भी आ सकता है और क्यू यहाँ भी आ सकता है, छः, यहाँ भी इसके बीच में कितने नंबर ऑफ पर्सन हो सकते हैं, छः नंबर ऑफ पर्सन, और यहाँ भी कितने हो सकते हैं, सिक्स नंबर ऑफ पर्सन। तो how many boys are between M and Q, तो एम और क्यू के बीच में अगर हम यहाँ से यहाँ काउंट करेंगे तो कम नंबर आएंगे, और यहाँ से यहाँ अगर हम काउंट करेंगे तो ज़्यादा नंबर ऑफ बॉयज़ आएंगे। तो इस क्वेश्चन में जो आंसर है वो वेरी कर रहा है किसकी, क्यू की पोजीशन पे। पर क्यू की पोजीशन होगी तो यहाँ नंबर ऑफ पर्सन कुछ और आएंगे, और क्यू की पोजीशन यहाँ होगी तो नंबर ऑफ पर्सन कुछ और आएंगे। तो इस, इस हिसाब से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, कि डाटा इनएडिक्वेट, यानी कि डाटा पर्याप्त नहीं है, तो इस क्वेश्चन का हम आंसर नहीं बता सकते परफेक्टली, है ना। इधर लेंगे तो आंसर कुछ और आएगा, इधर लेंगे तो कुछ आंसर और आएगा। तो उसमें बताना चाहिए कि क्यू कहाँ पर है। जैसे लास्ट क्वेश्चन में बताया था कि आर जो है जे और एम के बीच में है, तो ऐसा आपको बताना चाहिए कि क्यू अगर जे और एम के बीच में होगा तभी हम बता पाएंगे कि इस इधर रखना है क्यू को कि या इधर रखना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए आगे, चलिए अब आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलिए जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा फटाफट। In a row boys A fifteen from the left, एक रो है उसमें बॉयज़ ए जो है लेफ्ट से कौन से नंबर पे, फिफ्टींथ नंबर पे। ए जो हो गया कौन से नंबर पे हो गया, फिफ्टींथ नंबर पे लेफ्ट से, ठीक है। B is fourth from the right, B जो है वो कौन से नंबर पे है, तो बी फोर्थ नंबर है, कहाँ से, राइट से। There are three boys between A and B, तो ए और बी के कितने, इसके बीच में कितने नंबर ऑफ पर्सन है, तीन नंबर ऑफ पर्सन है A and B. C just left of A, C जो है ए के जस्ट लेफ्ट में है, तो ए का लेफ्ट तो इधर हो जाएगा, ये तो उसका राइट हो गया, तो ए का लेफ्ट जस्ट यहाँ पर, यहाँ पर कौन हो गया, सी हो गया। तो इसकी पोजीशन कौन सी हो जाएगी, फोर्टीन्थ नंबर हो जाएगी, कौन सा हो जाएगा, फोर्टीन्थ नंबर, किसका, सी का, ये हो गया सी फोर्टीन्थ नंबर पे।
What is C's position from the right? तो सी की पोजीशन फ्रॉम द राइट कहाँ से होगी? तो देखो लेफ्ट से पोजीशन ये हो गई है, राइट से पोजीशन काउंट कर लीजिए। राइट से पोजीशन क्या हो जाएगी? ये हो गया फोर्थ, फोर्थ हो गया, ये फिफ्थ हो गया, ये सिक्स हो गया, ये सेवन्थ हो गया, ये एट्थ हो गया और ये क्या हो जाएगा नाइन्थ। तो डायरेक्ट ही काउंट कर सकते थे आप इजीली। तो सी की जो लेफ्ट से पोजीशन हो गई है वो फोर्टीन और राइट राइट से पोजीशन हो गई कौन सी नाइन्थ, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए नाइन्थ हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में ज़्यादा कुछ था नहीं, है ना, तो उतना ज़्यादा अगर टोटल नंबर ऑफ पर्सन से भी अगर दूसरी, ये तो हो गया सिंपल मेथड, दूसरा मेथड भी मैं बता देता हूँ ताकि किसी को डाउट ना रहे। सबसे पहले हम टोटल नंबर ऑफ पर्सन कैसे निकालेंगे? तो टोटल निकालना है तो लेफ्ट से पोजीशन, राइट से पोजीशन और in between number of person. Left से है फिफ्टीन, राइट से है फोर और in between number of person कितने हैं थ्री। तो टोटल कितने हो जाएंगे? Twenty two number of person हो जाएंगे। अब उसके बाद total left plus right minus one जब किसी की पोजीशन निकालनी होती है, टोटल कितने हो गए ट्वेंटी टू। सी की लेफ्ट से पोजीशन कितनी है फोर्टीन है, राइट से पोजीशन में फाइंड करनी माइनस वन, ये कितना हो जाएगा थर्टीन, और थर्टीन इसमें से माइनस हो जाएगा माइनस थर्टीन, तो कितना जाएगा माइनस थर्टीन करेंगे तो कितना जाएगा नाइन। तो सी की जो राइट से पोजीशन हो जाएगी कितनी हो जाएगी नाइन। ये सेकंड मेथड से भी हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, अगर जिसको इससे करना है उससे कर लो, वैसे डायरेक्ट वो क्वेश्चन हो रहा था। हाँ, बट ऐसा है कि आपको ध्यान भी रखना है कि भाई ऐसा ना हो कि आ, आ, अभी तो इस क्वेश्चन में हमने इजीली काउंट कर लिया, बट हर क्वेश्चन में हम काउंट नहीं भी कर पाएंगे, तो इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ठीक है, चले आगे अब हम अगले क्वेश्चन पे, जल्दी से बता दीजिए अगले क्वेश्चन पे चले क्या, तो फिर चलेंगे हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए फटाफट जल्दी से, क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। चलिए सॉल्व कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। In a queue of twenty boys D is fourteen from the front.
In a queue for twenty boys, कितने बॉयज़ है? ट्वेंटी बॉयज़ है। D is fourteen from the front, तो फ्रंट ये हो गया, फ्रंट पे कौन है? डी, और डी कौन से नंबर पे? फोर्टीन नंबर पे। कौन से नंबर पे? फोर्टीन, ठीक है। F is nineteen from the end, F जो है पीछे से एफ कौन से नंबर पे है? तो ये नाइन्थ नंबर पे है। कौन से नंबर पे है? नाइन्थ नंबर पे, ठीक है। अब आगे चेक कर लेते हैं। How many boys are between D and F, तो डी और एफ के बीच में कितने नंबर ऑफ पर्सन होंगे, यही पूछ रहा है। और कोई रिलेशन दिया है क्या? हाँ, टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं? ट्वेंटी है। टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं? ट्वेंटी है। हाँ, तो निकाल सकते हैं ना हम, कैसे निकाल सकते हैं? डायरेक्ट फार्मूला भी लास्ट में बताया था, total is equal to left से एक पर्सन की पोजीशन, राइट से एक पर्सन की पोजीशन और उनके बीच में इन बिटवीन। टोटल हो गए ट्वेंटी, लेफ्ट से पोजीशन फोर्टीन प्लस राइट से position ninth plus in between, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा? ट्वेंटी थ्री और सॉरी ट्वेंटी थ्री में से ट्वेंटी माइनस करेंगे, कितना आ जाएगा? थ्री। बट थ्री कैसे आ गए? तो माइनस में आ रहा है। अब देखो ध्यान से, ये तो ट्वेंटी है और लेफ्ट और राइट मिला के ये ट्वेंटी थ्री से ज़्यादा हो रहा है, तो ये तो कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हो रही है। इसका मतलब ये है कि ये ओवरलैप कर रहा है। क्या कर रहा है? ओवरलैप कर रहा है। क्या कर रहा है? ओवरलैप करेंगे, है ना। क्या करेंगे? ओवरलैप का केस बनेगा इसमें। इसका केस बनेगा ओवरलैपिंग का, है ना, ओवरलैपिंग का केस बनेगा। ये आ जाएगा इधर, कौन? एफ आ जाएगा इधर और डी आ जाएगा इधर। ये हो जाएगा फोर्टीन्थ और ये हो जाएगा कौन सा? नाइन्थ पोजीशन पे। नाइन्थ ही था ना कि फोर्थ था? हाँ, नाइन्थ पोजीशन पे। ऐसा ओवरलैप का केस बनेगा। अब इसमें पता लगाना है कि नंबर ऑफ पर्सन कितने होंगे। तो पीछे जाने पर क्या होगा? टेन, अच्छा राइट से हो गया ना, ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ तो इसको पीछे ले आओ ना। एट हो गया, सेवन हो गया, टोटल नंबर ऑफ पर्सन। चलो देख लेते हो। ये फोर्टीन है, फोर्टीन के बाद इधर कितने नंबर ऑफ पर्सन होंगे? इधर छः नंबर ऑफ पर्सन होंगे, छः होंगे। और ये फोर्टीन हो गया, ये थर्टीन हो गया।
ठीक है, इसमें तो आ ही नहीं रहा। एफ की पोजीशन राइट से नाइन्थ है, लेफ्ट से फोर्टीनथ है डी की पोजीशन। अच्छा हाँ ठीक है, ठीक है ठीक है, देखो एक सेकंड, इससे नहीं आ रहा है, वन सेकंड वन सेकंड, एक ही लाइन में ड्रॉ कर देते इसको। ये देखो ध्यान से, टोटल नंबर ऑफ बॉयज हमें गिवन है कितने हैं, ट्वेंटी। अगर किसी एक को पकड़ ले, जैसे डी, डी है, डी लेफ्ट से कौन से नंबर पे है, लेफ्ट से है फोर्टीन्थ नंबर पे, कौन से नंबर पे, फोर्टीन्थ पे। तो इसकी राइट से पोजीशन निकालो, राइट से पोजीशन कैसे आ जाएगी, total is equal to left plus right minus one. ध्यान से समझना, ठीक है। ट्वेंटी हो गया, लेफ्ट से पोजीशन हो गई fourteen plus right minus one, तो इससे माइनस वन करेंगे कितना हो जाएगा थर्टीन, और इसमें थर्टीन माइनस करेंगे कितना हो जाएगा सेवन। तो इसकी जो राइट से पोजीशन है वो कितनी है, सेवन्थ है। राइट से पोजीशन कितनी है, सेवन्थ है, ठीक है। और, और आर की जो पोजीशन, एफ की जो पोजीशन है वो नाइन्थ है फ्रॉम द राइट, तो नाइन्थ मतलब ये सेवनटीन हो गया, सेवन हो गया, इसके आगे ही होगा, यहाँ पे कौन होगा, यहाँ पे हो जाएगा एफ, ठीक है। कौन से नंबर पे, नाइन्थ नंबर पे। तो देखो इनके बीच में कितने नंबर ऑफ पर्सन आएगा, सेवन हो गया, ये नाइन हो गया, मतलब एक ही आएगा, कौन सा वाला, एट्थ नंबर वाला, कौन सा वाला, एट्थ नंबर, एक ही पर्सन आएगा। तो इन दोनों के बीच में कितने होंगे, एक ही नंबर होंगे, कितना होगा, एक ही नंबर ऑफ पर्सन होगा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा, नन ऑफ दीस हो जाएगा, नन ऑफ दीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एक नंबर ऑफ पर्सन इसके बीच में होगा, क्या हो जाएगा, एक नंबर ऑफ पर्सन। आगे बात समझ में सभी को।